आज का दिन समाजवादी पार्टी के लिए बेहद खास, बेहद अहम दिन है। आपको बता दें कि Akhilesh yadav ने अहम बैठक बुलाई है और वो बैठक अभी भी जारी है और किस तरह की गहमा गहमी इस वक्त वहाँ पर है, इसी का जायजा लिया हमारे संवाददाता अभिनव पांडे ने।
समाजवादी पार्टी में जो गहमा गहमी बची हुई है उसी के बीच में मैं बता दूं कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पाक भारी जो है यहाँ पर पुलिस फोर्स है और इसी बीच इंतजार सबको इस बात का है क्योंकि कुछ ही दिन में मुख्यमंत्री Akhilesh yadav का जो अलर्ट था वो जारी कर दिया है। मुख्यमंत्री Akhilesh yadav अपने आवास से निकल चुके हैं। मुख्यमंत्री Akhilesh yadav का ये कार्यालय जो कि national voice दिखा रहा है कि ये घर है उनका सरकारी 5-Kalidas Marg और यहाँ पर कुछ ही देर में मुख्यमंत्री Akhilesh yadav जो है वो यहाँ पर आएंगे। लेकिन मुख्यमंत्री Akhilesh yadav के आने के साथ जो है यहाँ पर गहमा गहमी जो है वो गहमा गहमी काफ़ी तेज हो चुकी है क्योंकि आप यहाँ पर जैसे ही मुख्यमंत्री यहाँ पर पहुंचेंगे कुछ ही देर में जो है यहाँ पर बैठक शुरू होगी, विधायकों की वो बैठक शुरू होगी जिसको कि जिसका कि लोगों को जो है इंतजार है कि इस बैठक के बाद जो है आखिर मुख्यमंत्री क्या कुछ फैसला लेते हैं, क्या कुछ निर्णय रहता है। लेकिन आप देख रहे हैं कि पूरा का पूरा 5-Kalidas Marg जो है वो छावनी के तब्दील हो गया है। इसी बीच मुख्यमंत्री Akhilesh yadav जो है आप देख सकते हैं उनकी जो गाड़ी है, जो उनकी फ्लीट है वो यहाँ पर आ गई है। national voice एक्सक्लूसिव दिखा रहा है कि किस तरह से मुख्यमंत्री Akhilesh yadav का जो काफिला है आज चूंकि हर दिन मुख्यमंत्री अपने घर से निकलकर अपने जो 4 विक्रमादित्य मार्ग है वहां से निकलकर 5-Kalidas Marg आते हैं, लेकिन आज कुछ अलग सा दिन है क्योंकि आज इस मुख्यमंत्री Akhilesh yadav यहां पर जैसे ही पहुंचेंगे विधायकों के साथ यहां पर उनकी बैठक जो है वो शुरू हो जाए हो जाएगी और इसके बाद जो है यहाँ पर देखा, देखा जाएगा कि मुख्यमंत्री Akhilesh yadav जो है यहाँ पर है, फ्लीट उनकी जो है वो यहाँ पर आ रही है। ये फ्लीट है, देखिए मुख्यमंत्री Akhilesh yadav यहाँ अंदर जा रहे हैं, दिखाई पड़ रहा है साफ, साफ तौर से ये उनके, उनकी जो गाड़ियां हैं वो यहाँ पर आ रही हैं। मुख्यमंत्री के साथ साथ यहाँ पर supporters हैं, अभी तक जो है 100 से ज़्यादा जो है यहाँ पर supporters जो है मुख्यमंत्री Akhilesh yadav के साथ जो है यहाँ पर अंदर जो विधायक हैं वो विधायक हैं। लेकिन ये जो गाड़ी है ये मुख्यमंत्री Akhilesh yadav को की जो गाड़ी है वो दिखाई पड़ी है। national voice किस तरह से दिखा रहा है कि मुख्यमंत्री जो है वो अपने आवास पे जो है अंदर जो है वो घुस रहे हैं, मुख्यमंत्री अपने आवास पे जा रहे हैं और बाकायदे जो अभिनंदन है, जो लोगों का अभिभावक अभिवादन है वो स्वीकार कर रहे हैं यहाँ पर। और उनका जो उनकी जो सुरक्षा है, उनकी टीम, उनकी जो टोली है उसके साथ मुख्यमंत्री Akhilesh yadav अंदर जो है 5-Kalidas Marg में पहुंच चुके हैं। अब देखना होगा कि मुख्यमंत्री विधायकों के साथ कौन सी बैठक करते हैं और विधायकों के साथ क्या कुछ आगे की जो है रणनीति तैयार होती है, क्योंकि पार्टी समाजवादी पार्टी जो है वो दो चौराहे पे खड़ी हुई है, एक तरफ 5-Kalidas Marg और दूसरी तरफ 5 विक्रमादित्य मार्ग। महज दूरियां जो है वो दिलों की जो दूरियां हैं वो पिता और पुत्र की इतनी ज्यादा बढ़ चुकी हैं कि इसको अब शायद संभाल पाना ये एक बस की बात नहीं रह गई है। अब समाजवादी पार्टी जो है वो दो फाड़ में खड़ी दिखाई पड़ी है। कैमरा पर्सन राहुल के साथ अभिनव पांडे, national voice, Lucknow. जय हिंद।